ओम शांति। आज 17 April 2023 के साकार मधुर महावाक्य हैं। आज की मधुर मुरली में बाबा बच्चों को सावधान कर रहे हैं। माया के वशीभूत होकर कोई ऐसा कार्य नहीं करना जो फिर दंड खाना पड़े। बाबा ने कहा कि आप बच्चों को कदम कदम पर बाबा से राय लेनी है। जो सपूत बच्चे हैं वो श्रीमत पे चलते हैं। आज बाबा ने माया को अपनी मददगार बेटी कहा। बाबा की मददगार है ये माया, क्योंकि जो कच्चे हैं श्रीमत पे नहीं चलते हैं, जो बाबा के बात को नहीं मानते हैं, तो माया उन्हें कच्चा ही खा लेती है। बाबा ने कहा ये माया बेटी बड़ी समझदार है, मेरी मदद करती है, ऐसे बच्चों को पहले ही भगा देती है। बाबा ने कहा तुम बच्चों को भस्मासुर नहीं बनना, ऐसा कोई काम नहीं करना जिससे आप स्वयं ही स्वयं को भस्म कर दो। आपको बाबा का आज्ञाकारी वफादार बच्चा बनना है। और जो बच्चे बाबा की याद में रहते हैं तो स्वतः विकर्मों का बोझा उतर जाता है। सुनेंगे एकाग्र होकर बाबा की मुरली। बाबा ने कहा मीठे बच्चे, माया के वश हो ईश्वरीय मत के विरुद्ध कोई कार्य नहीं करना, कभी भी बाबा की निंदा नहीं कराना। माया के वश हो ईश्वरीय मत के विरुद्ध कोई कार्य नहीं करना, कभी भी बाबा की निंदा नहीं कराना। क्वेश्चन है, माया भी बाप की मददगार है, कैसे? जब देखती है कोई श्रीमत की अवज्ञा करते हैं, बाबा का कहना नहीं मानते, श्रीमत पे नहीं चलते, तो वो कच्चा खा लेती है, थप्पड़ मार देती है। सयाना वो जो बाप की याद से माया को परख कर उसके वशीभूत ना हो। अंडरलाइन करेंगे, सयाना वो जो बाप की याद से माया को परख कर उसके वशीभूत ना हो। गीत है, मुझको सहारा देने वाले दिल कहे तेरा शुक्रिया। ओम शांति। बच्चों ने महिमा किसकी सुनी? परम पिता परमात्मा की। बच्चे जानते हैं ऐसे बाबा को याद करके उनसे स्वर्ग का वर्षा लेना है। बाबा को तो फरमान है, निरंतर मुझे याद करो, अपने को आत्मा रूप में बच्चे समझो, यही मंजिल है। बाप का निवास स्थान अब मधुबन ही है।
बाप से वर्षा कैसे मिले? जितना जो बाप को याद करते हैं उतना उनके पाप कटते हैं, और जो बाप के वर्षे को याद करते हैं उनके खाते में खजाना जमा होता रहता है। ये एक किस्म का व्यापार है जो बाबा सिखाते हैं। ऐसे बाप को निरंतर याद करना पड़े। अगर याद नहीं करते तो माया पत्थर मारती है। माया कोई कम नहीं है, भले कोई कितना कहे मैं बच्चा हूँ, भले स्थूल व सूक्ष्म सर्विस भी करता रहे, लेकिन बाबा से योग लगाना नहीं जानते तो उसे सपूत बच्चा नहीं कहेंगे। बाबा से योग लगाना नहीं जानते तो उन्हें सपूत बच्चा नहीं कहेंगे। बाप तो कभी किसी पे गुस्सा नहीं करते, कभी और दृष्टि से नहीं देखते, परंतु चलन ऐसी देखते हैं तो समझते हैं ये आसुरी मत का है। माया एक एक गुस्से से एकदम खत्म कर देती है। कितना विघ्न डालते हैं, उनका जितना बड़ा पाप बनता है उतना अज्ञानी मनुष्य का नहीं बनता। कई नज़दीक रहते हुए भी जरा पहचानते नहीं। बाबा कहते ये भी ड्रामा में नूंद है, जो सुनते हुए जैसे कि सुनते नहीं, तो बाबा क्या करे। आजकल मनुष्यों के ऊपर कितना भी आशीर्वाद करो, प्यार करो, परंतु बैठे-बैठे अपने को भस्मासुर बना देते। वास्तव में ईश्वरीय संप्रदाय आसुरी संप्रदाय में रात दिन का फर्क है। इस दुनिया में किसी का बाबा के साथ योग नहीं, ऐसे को फिर बाप आकर ईश्वरीय संप्रदाय का बनाते। तुम्हारे में भी कोई तो ईश्वर के बनकर उनकी श्रीमत पर चलते हैं, जो नहीं चलते हैं वो भस्मासुर बन जाते, जल मरते हैं। तुम ईश्वरीय मत से स्वर्ग के मालिक देवता बनते हो, और कोई स्वर्ग जाने के बदले कामचिता पर बैठ भस्मीभूत हो जाते हैं। कोई तो ईश्वरीय मत पर चलकर स्वर्ग के मालिक बनते हैं और कोई स्वर्ग जाने के बदले कामचिता पर बैठ भस्मीभूत हो जाते हैं। बाबा बच्चों को कितना युक्ति से उठाते, परंतु माया ऐसी है, ऐसा वार करती है जो निंदा कराने के निमित्त बन जाते। जो सियाने बच्चे हैं वो कदम कदम बाबा की श्रीमत पर चलते हैं। बाप की पहली पहली आज्ञा है, मुझ पारलौकिक बाप को याद करो तो सुधार हो जाए। पहली पहली आज्ञा, मुझ पारलौकिक बाप को याद करो तो सुधार हो जाए। जो बाप से योग नहीं लगाते, श्रीमत पे नहीं चलते, तो माया बेटी उन्हें खा लेती है। माया को बेटी कहते हैं क्योंकि मदद करती है। बाप तो परम धाम से आए हैं, बच्चों को पढ़ाकर नर से नारायण बनाते, फिर भी ऐसे बाप के नाफरमान बरदार बन जाते। बाहर निकलने से माया का थप्पड़ लग जाता, फिर तरस पड़ता। कहाँ कहाँ बेचारी कन्याएं माताएं बंधन में आ जाती। काम का हल्का नशा भी हुआ तो गिर पड़ते हैं। फिर अबलाओं पर कितने अत्याचार होने लगते हैं। कितनी बेचारी बांझ हो जाती है। इतने सबका पाप उन पर चढ़ता है, बड़ी कड़ी सजा खाते हैं। बात मत पूछो। माया जानती है कल्प पहले वाले कौन कौन हैं जिन्होंने मुझे जीत बाबा की तरफ ली। वो भी बड़ी सियानी है, उसको पता है कि कौन कौन मुझे जीत सकते हैं। देखती है ये बाबा की अवज्ञा करते हैं तो ताला ही बंद कर देती है। बाबा जानते ये अबलाएं कन्याएं भारत का कल्याण करती हैं, ये अबलाएं कन्याएं भारत का कल्याण करती हैं। बाप को माताओं का बहुत फुरना रहता, तुम बच्चों को भी माताओं का फुरना होना चाहिए, अपना अहंकार नहीं रहना चाहिए। बाबा खुद कहते वंदे मातरम, बड़ी संभाल करनी है, कोई ऐसी डर्टी चलन नहीं चलनी। अपने आप से पूछना है हम कोई उल्टा धंधा तो नहीं करते। बाबा कहते तुम बाप से वर्षा लो, तुम देवता बनने आए हो। धर्म की स्थापना में अनेक विघ्न पड़ने ही हैं। क्राइस्ट के समय में भी ऐसे कई निकले जिन्होंने निंदा आदि की, आसुरी संप्रदाय ने मार डाला, पहचाना नहीं। जब उनके कितने चर्च आदि अभी बनते रहते हैं, परंतु इससे कुछ फायदा नहीं। माया के बंद तमो प्रधान बन जाते, जहाँ भी जाते हैं मिलता कुछ भी नहीं, दिन प्रतिदिन और ही दुखी होते जाते हैं। समझो श्री गुरु नानक देव जी के पास जाते हैं, उनसे क्या मिलेगा? वो सिर्फ कहते तुम्हें पवित्र बनना है वह रहना चाहिए, परंतु अपवित्र ही रहते हैं। सिर्फ उनका भजन गाते हैं तो मिलेगा कुछ नहीं। पवित्र बनेंगे तो मिलेगा, सिर्फ भजन ही गाते रहेंगे, वैसा करेंगे नहीं तो मिलेगा कुछ नहीं। अब देखो सब कब्र दाखिल हो गए, ज्ञान का जरा भी पता नहीं। क्रोध भी बहुत कड़ा है जिससे अपने को भस्मासुर बना देते, फिर जमा होने के बदले घाटा हो जाता है। आते हैं तकदीर बनाने, कहते हैं बाबा से स्वर्ग का वर्षा लेने आए हैं। अच्छा, बाबा को पूरा याद करना होगा, उनकी श्रीमत पे चलना होगा। नहीं चलेंगे तो फिर जैसे कि वैसे बन जाएंगे, फिर कल्प कल्प गिरते ही रहेंगे, फिर कभी उठ नहीं सकेंगे। अभी पुरुषार्थ किया तो ऊंच से ऊंच बन सकते हैं। बाबा कितना समझाते, बोर्ड पर भी लिखा हुआ है ईश्वरीय विश्वविद्यालय परम पिता परमात्मा ने स्थापन किया, उनसे स्वर्ग की राजाई का वर्षा पाना है। अगर यहाँ आकर फिर चले जाएं तो सब कहेंगे शायद ईश्वर नहीं है। जो ऐसे छोड़ कर निकलते हैं कितने संशय बुद्धि बन पड़ेंगे, उन पर सबका पाप चढ़ जाता है। कोई छोड़ के चले जाते हैं, अनेकों को संशय बुद्धि बनाते हैं तो उनके ऊपर पाप चढ़ जाता। श्रीमत पर नहीं चलेंगे तो श्रेष्ठ कैसे बनेंगे? श्रीमत पर चलने से तुम्हारा कोई नुकसान नहीं हो सकता। वह बाप भी है, धर्मराज भी है।
धर्मराज देखते हैं क्या क्या पाप करते हैं, ग्लानि करते हैं, बड़े कायदे हैं, परंतु बच्चे समझते नहीं, हाथ उठाते हैं, हम लक्ष्मी नारायण को वरेंगे। काम ऐसे करते हैं जो बात मत पूछो। आगे चलकर ये किला ऐसा बन जाएगा जो कोई पतित नहीं आ सकेगा। अभी तो माया बहुतों को नाक से पकड़ लेती है। वह निराकार बाप इन आँखों का लोन लेकर आए हैं तो देखते हैं ये फर्स्ट क्लास बच्चा है, ये कांटा है। बाबा समझाते, बच्चे तुम्हें स्वर्ग का मालिक बनना चाहिए, तुम ऐसा पुरुषार्थ क्यों नहीं करते? बाप सर्वशक्तिवान है, माया पर जीत पहनाने आते हैं। कहते मीठे बच्चे कुछ सजाओं से भी डरो, मीठे बच्चे कुछ सजाओं से भी डरो, श्रीमत पर आज्ञाकारी बनो, अपने पे रहम करो। माया के वश कुछ भी करेंगे तो भूत बन जाएंगे। भवानी माता कहा जाता, कोई तो भवानी का वारिस बन जाते, कोई भूत बन जाते। तुम सब भवानी माताएं हो जो GYAN AMRIT पिलाती हो। वफादार बच्चों पर माता पिता की आशीर्वाद रहती है। वफादार नहीं तो शांति से जाकर कहीं दूर रहें तो अच्छा है। अगर वफादार नहीं तो शांति से कहीं और जाकर रहे तो अच्छा है। अच्छा, याद प्यार से पहले रात्रि क्लास है जो 17 जून 68 की है। मीठे मीठे बच्चे यहाँ जब आते हैं तो समझते हैं हम बाबा के पास जाते हैं, बाबा से सुनते हैं। जब अपने अपने सेंटर पे जाते हैं तो सामने बाप दादा नहीं बैठते हैं, कहाँ कहाँ गोप भी चलाते हैं। जो भाई हैं वो भी बाबा की मुरली सुनाते हैं। ज़्यादातर तो बहनें सुनाती हैं, जो भी निमित्त टीचर्स बहनें हैं वो बाबा की मुरली सुनाती, कहीं कहीं भाई भी निमित्त होते हैं। मुरली तो सहज है, कोई भी धारणा कर क्लास करा सकते हैं। ब्राह्मणियाँ बैठी तो हैं, बाबा पूछते हैं, कोई मुरली पढ़कर फिर मुरली का सार सुनाते हैं, कोई मुरली पढ़कर सुनाते हैं। जो मुरली हाथ में उठा के सुनाते वो हाथ उठाओ, मुरली हाथ में नहीं उठाकर बिगर मुरली ऐसे ही सुनाते हैं तो वो भी उठाएं। मुरली हाथ में तो होनी चाहिए, पढ़े हुए हैं फिर सार बैठ के सुनाते हैं। कोई कोई जो मुरली का सार है वो सुनाते हैं, मुख्य बातें बाबा ने क्या क्या कही। तो बाबा ने कहा बिना मुरली के ऐसे ही सुना सकते हैं, भले हाथ में मुरली भी हो, लेकिन प्रयास करो कि ऐसे भी बाबा ने क्या क्या कहा, क्या समझाया, वो सार बुद्धि में रहे। कोई मुरली पढ़कर सुनाते हैं, नंबरवार तो है ना, महारथी, घोड़े सवार और प्यादे, सभी तो एक्यूरेट नहीं पढ़ते, कोई तो पढ़ते भी रहते, एडिशन कर रहस्य भी सुनाते रहते, रसीले नमूने।
सभी ऐसे नहीं समझा सकते। यहाँ तो बाप बैठे हैं, बाप बच्चों को कहते, कोई बात में संशय नहीं होना चाहिए। एक बाप ही सब कुछ सुनाते हैं। उन स्कूलों में अनेक पढ़ाने वाले हैं, अलग-अलग पढ़ाते। यहाँ तो एक ही पढ़ाते हैं, एक ही एम ऑब्जेक्ट है, इसमें प्रश्न पूछने का नहीं रहता। सुबह को यहाँ बैठ बच्चों को याद की यात्रा में मदद करता हूँ। ऐसे नहीं कि सिर्फ तुम्हें करता हूँ, सारे बेहद के बच्चे याद रहते हैं। बाबा जब बैठते हैं तो बाबा सब बच्चों को मदद देते हैं। तुम्हें इस याद से सारे विश्व को पावन बनाना है। उंगली तुम किस में देते हो? पवित्र तो सारी दुनिया को बनाना होता, तो बाप सब बच्चों पे नज़र रखते, सभी शांति में चले जाएं, सभी को अटेंशन खिंचवाते, जिनका योग है वो उठाते हैं। बाप तो बेहद में ही बैठेंगे। मैं आया हूँ सारी दुनिया को पावन बनाने, सारी दुनिया को करंट दे रहा हूँ तो पवित्र हो जाएं। सारी दुनिया को बाबा कहते हैं मैं करंट देता हूँ ताकि वो भी पावन हो जाएं। जिनका योग होगा समझेंगे बाबा भी बैठ याद की यात्रा सिखा रहे हैं, जिससे विश्व में शांति होती। बच्चों को भी याद किया जाता, वह भी याद में रहते हैं तो पवित्र मदद मिलती है। बच्चे भी याद में रहते तो मदद मिलती है। अच्छी रीति याद करते हैं वो बहुत थोड़े हैं। मददगार बच्चे भी चाहिए ना, खुदाई खिदमतगार। निश्चय बुद्धि से याद करेंगे ना। तुम्हारी पहली सब्जेक्ट है पावन बनने की। गोया तुम बच्चे निमित्त बनते हो बाप के साथ। बाप को बुलाते पतित पावन आओ। अब वो अकेला क्या करेगा? खिदमतगार चाहिए ना। बाप अकेला क्या करेगा? खिदमतगार चाहिए ना। तुम जानते हो विश्व को शांत बनाकर उस पर राज्य करेंगे। ऐसी बुद्धि होगी तब नशा चढ़ा होगा। तुम बच्चों को भारत को हेवन बनाना है। जानते हो बाबा की श्रीमत से हम योग बल से राजधानी स्थापन कर रहे हैं। बाबा की श्रीमत पर चलकर योग बल से राजधानी स्थापन कर रहे हैं। नशा रहना चाहिए, इसमें कोई स्थूल बात तो है नहीं। ये है रूहानी। बच्चे समझते हर कल्प बाप इस रूहानी बल से हमें विश्व का मालिक बनाते। ये भी समझते हैं शिव बाबा आकर स्वर्ग की स्थापना करते। दुनिया को ये भी पता नहीं परम पिता परमात्मा नई दुनिया की स्थापना करते हैं। कब कैसे बिल्कुल ही नहीं जानते, कब और कैसे करते हैं कोई नहीं जानते। गीता में भी आटे में लून है, बाकी सब झूठ ही झूठ है। गीता में काफ़ी बातें सत्य हैं, लेकिन कुछ बातें ऐसी हैं जो रह गई, बाबा आकर सत्य बताते।
भारत का योग बल नामी ग्रामी है। बाबा कहते हठ योगी राजयोग सिखा ना सके। आजकल तो झूठ बहुत है, सच के आगे इमिटेशन बहुत होती है, उसकी नकल बहुत करते हैं, इसलिए सच को कोई मुश्किल जान सकते। ये तो बाप आकर राजयोग सिखाते। बाबा कहते कल्प कल्प ऐसे होता, अब तुम नास्तिक से आस्तिक बने हो। बाबा के बने तो नास्तिक से आस्तिक बने हो। प्राचीन ऋषि मुनि ही नहीं जानते तो औरों के पास कहाँ से आया। गीता के ज्ञान को नहीं जानते। ये दादा भी बहुत पढ़ते हैं, अभी समझ मिली है। जानते हो दुनिया तमो प्रधान है, बिल्कुल बेसमझ। भारत समझदार था, भारत का ही खेल है। दूसरे धर्म कब आते हैं ये भी बच्चे समझते। मूल वतन सूक्ष्म वतन को तुम समझ गए हो, सिर्फ तुम ब्राह्मण ये नॉलेज पाते हो। देवताओं को तो ये दरकार नहीं, तुम्हें सारे विश्व की नॉलेज है। तुम पहले शूद्र वर्ण के थे, फिर ब्रह्मा कुमार बने, तो ये नॉलेज देते हैं जिससे तुम्हारे डिटी सार्वेंटी स्थापन हो जाती। बाबा आकर ब्राह्मण कुल, सूर्यवंशी, चंद्रवंशी राजधानी स्थापन करते, वो भी इस संगम पर स्थापन करते। और धर्म वाले फट से डायनेस्टी नहीं स्थापन करते, उनको गुरु नहीं कहा जाता। बाप आकर धर्म की स्थापना करते। बाबा कहते अभी सिर पर फुरना है बाप की याद का, जिससे घड़ी घड़ी भूल जाते हैं। पुरुषार्थ कर धंधा आदि भी करते रहे, याद भी करते रहे हेल्दी बनने के लिए। पुरुषार्थ करके धंधा आदि भी करते रहे, याद भी करते रहे हेल्दी बनने के लिए। बाबा कमाई बड़ी जोर से कराते हैं, इसमें सब कुछ भुलाना होता। हम आत्मा जा रही हैं, प्रैक्टिस कराई जाती। खाते हो तो क्या बाप को याद नहीं कर सकते? बाबा पूछ रहे हैं, जब आप भोजन आदि करते हो क्या बाबा को याद नहीं कर सकते? कपड़ा सिलाई करते हैं, बुद्धियोग बाबा की याद में रहे, किचड़ा तो निकालना है। बाबा कहते शरीर निर्वाह के लिए भले कर्म करो, परंतु है बहुत सहज। समझ गए हो चौरासी का चक्कर पूरा हुआ, अब आप राजयोग सिखाने आए हैं। ये वर्ल्ड की हिस्ट्री ज्योग्राफी इस समय रिपीट होती है। कल्प पहले जैसे ही रिपीट हुआ था ऐसे ही हो रहा है। ये रिपीटेशन का राज भी बाबा समझाते हैं। कहते हैं world repeat, one God one religion, वहीं शांति होगी। वो है अद्वैत राज्य। द्वैत माना आसुरी रावण राज्य, वो है देवता, ये है दैत्य। आसुरी राज्य और दैवी राज्य का भारत पे खेल बना हुआ है। भारत का आदि सनातन धर्म था, पवित्र मार्ग था। फिर बाप आकर पवित्र प्रवृत्ति मार्ग बनाते। हम सो देवता थे, फिर कला कम होती चली गई। हम सो शूद्र डायनेस्टी में आए, बाबा पढ़ाते ऐसे हैं जैसे टीचर लोग पढ़ाते हैं, स्टूडेंट सुनते हैं। अच्छे स्टूडेंट पूरा ध्यान देते हैं, मिस नहीं करते। ये पढ़ाई रेगुलर पढ़नी चाहिए। ऐसी गॉडली यूनिवर्सिटी में कभी एब्सेंट नहीं होना चाहिए। बाबा स्वयं पढ़ाते हैं, रेगुलर पढ़ना चाहिए, कभी एब्सेंट नहीं होना चाहिए। बाबा गुये गुये बातें सुनाते हैं। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार, नमस्ते, गुड मॉर्निंग। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया। धारणा के लिए सार। पहले पॉइंट है, बाबा का आज्ञाकारी वफादार बनकर आशीर्वाद लेने के पात्र बनना है। कोई भी अवज्ञा नहीं करनी। बाप का आज्ञाकारी वफादार बनकर आशीर्वाद लेने के पात्र बनना है। कोई भी अवज्ञा नहीं करनी। कभी कोई उल्टी चलन चलकर अपनी तकदीर को लकीर नहीं लगानी। भस्मासुर नहीं बनना। धर्मराज की सजाओं का डर रखना है। वरदान है दिल में एक दिलाराम को बसाकर सहज योगी बनने वाले सर्व आकर्षण मूर्त भव। दिल में दिलाराम को बसाकर सहज योगी बनने वाले सर्व आकर्षण मूर्त भव। दिलाराम को दिल देना अर्थात दिल में बसाना, इसी को सहज योग कहा जाता। जहाँ दिल होगी वहाँ दिमाग भी चलेगा। जब दिल और दिमाग अर्थात स्मृति, संकल्प, शक्ति सब बाप को दे दी, मन वाणी कर्म से बाप के बन गए, तो कोई भी संकल्प किसी भी प्रकार की आकर्षण आने की मार्जिन ही नहीं। सब कुछ बाबा को दे दिया तो कहीं कोई संकल्प में भी आकर्षण आने की मार्जिन नहीं। स्वप्न भी इसी आधार पर आते हैं। जब सब कुछ तेरा कहा तो दूसरे कोई आकर्षण आ नहीं सकती। सहज ही आकर्षण मूर्त बन जाएंगे। जब दिल में एक को बसा लिया और कोई आकर्षण आ नहीं सकती, सहज ही आकर्षण मूर्त बन जाएंगे। अटेंशन से सुनेंगे। दिलाराम को दिल देना अर्थात दिल में बसाना, इसी को सहज योग कहते हैं। जहाँ दिल होगा वहाँ दिमाग चलेगा। जब दिल और दिमाग अर्थात स्मृति, संकल्प, शक्ति सब बाप को दे दी, मन वाणी कर्म से बाप के हो गए, तो कोई भी संकल्प किसी भी प्रकार की आकर्षण आने की मार्जिन नहीं। स्वप्न भी इसी आधार पर आते हैं। जब सब कुछ तेरा कहा तो दूसरे आकर्षण आ नहीं सकती। सहज ही सर्व आकर्षण मूर्त बन जाएंगे। स्लोगन है, बाप से, ईश्वरीय परिवार से जिगरी प्यार हो तो सफलता मिलती रहेगी। बाबा से भी प्यार, ईश्वरीय परिवार से प्यार हो तो सफलता मिलती रहेगी। आज हम याद रखेंगे, मैं आकर्षण मूर्त आत्मा हूँ। एकाग्र हो जाएंगे, अपने दिल में दिलाराम को देखेंगे। दिल में दिलाराम को बसाना, एक बाबा को याद करना, यही सहज योग है। जो आत्मा बाबा को दिल में बसाती है वो सब आकर्षणों से परे हो जाती है। बाबा को सम्मुख देखते महसूस करें, जो कुछ है सब कुछ बाबा है। मेरी श्वास में भी बाबा है, दिल में भी बाबा है। दुनिया की कोई भी आकर्षण मुझे आकर्षित नहीं कर सकती। दिलाराम बाबा से शक्तियां ले, उनका प्यार अपने पे बरसता अनुभव करें। खुद को खुद याद दिलाएं, ये दिल दिलाराम बाबा के लिए है। मैं बाप की छत्र छाया में हूँ, एक की आकर्षण में हूँ, अन्य सब आकर्षण से मुक्त हूँ। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया।
और अब सुनते हैं आज का अव्यक्त ज्ञान मोती।